हलो सब सभीका स्वागत है उटर है उस हिंदी पे आई होप यू गाइस डूइंग वेल सो गाइस वीडियो में आपको बताने वाला हूं यह कार जो कि है माहुती सुजुकी एस्प्रेसो यह बेस्टांडर्ड वेरियंट है और पीछे की साइड आप जैसे की देख सकते हो यह यहाँ पे आपको टायर प्रोफाइल मिलता है वो है 145-80R13 यह 13 इंचिस के स्टील रिम्स अपको मिलते है वील क्याप्स नहीं दिये गए है यहाँ यह आपकी साइड बॉडि क्लैडिंग फ्रेंट टायर प्रोफाइल भी सिमिलर है जो कि है 145-80R13 इस कार में आपको ग्रा डिजाइन देखने को मिल जाएगा है यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर हेलोजन बल्ब्स दिये गए है और यहाँ इसका फ्रेंट प्रोफाइल ब्लैक बंपर मिलता है आपको यहाँ पर फॉग लांप हाउजिंग दिया गया है लेकिन फॉग लांप इस काइंड ऑफ मिस अब मैं आ चुका हूं इंटेयर ऑफ दी मावती सुजुकी एस्प्रेसो बेज वेजिंट यह आपका इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर आपको कफी प्लेन बेजिक इंस्टीर मिलेगा क्योंकि यह बेज वेजिंट है म्यूजिक सिस्टम नहीं दिया गया है दिस इस यॉर हजर् कंडिशनिंग इस कार में आपको ड्राइवर साइड एर बैग एबीए सीबीडी जैसे सेफ्टी फीचर मिल जाएंगे फ्रम दे बेज वेरियंट और यहां पर अगर ग्लोव बॉक्स की बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हो डिसेंट साइज का ग्लोव बॉक्स है बहु मिलता है कुछ इस तिरह के इंटियर आपको देखने के लिए मिलेगा डॉर पैट्स में जैसे कि आप देख सकते हो बॉटल होल्डर दिया गया है और निउस पेपर या फिर मैगजीन होल्डर आप मैगजीन रख सकते हो आपको कार में आगे और पीछे पाव विंडोस नही दिये गए है इंड़ बेज वेरियंट और दैट इस अब इट आपको इसका सेकेंड रॉस पेस दिखायता हो कि कि आपको कितना स्पेस मिल जाता है इंड़ लिए इंड़ सेकेंड रॉफ दी मावती शुजुकी एस्प्रेसो और दिस इस देखने में मिलेगी आपको बेज बेज वेरियंट का जो प्राइज है वो है 3,69,000 रुपीज एक शोरूम और जैसे कि आप देख सकते है कुछ इतनी स्पेस आपको देखने के लिए मिलेगी इंड़ी एस्प्रेसो इन टर्म्स ओफ लेग रूम जैसे कि आप देख सकते हो लेग रूम डीसेंट है आप अपन लिए इतना ज़्याद अच्छा नहीं है यहाँ आपको स्टोरेज स्पेस मिल जाता है और इन टर्म्स ओफ शोल्डर रूम आप दो अडल्स और एक बच्चे को बिठा सकते हो at the end of the day यह एक छोटी कार है और यहाँ पे आपको पार्शल शेल्फ नहीं दिया गया है क्योंक अगर हेड्रूम की अगर बात करें तो हेड्रूम काफी अच्छा दिया गया है क्योंकि यह एक टॉल कार है जिसके हेड्रूम अच्छा मिल जाता है आपको यहाँ पे आपको हैंडल मिल जाता है टू होल्ड ऑन टू ड्राइवर के अलवा आपको तीनों जगह पे हैंडल मिल जाएगा एंडिस इस हाव डाशबोर्ड लुक्स लाइक काफी प्लेन और सिंपल डाशबोर्ड दिया गया है अब मैं आपको इसका बूट स्पेस दिखायता हूं और डोर पैट में पीछे आपको कोई भी स्ट्रेज स्पेस नहीं है को और सुर्देज यह है बूट स्पेस ऊफ द्स उफ-ध यह अपका स्पेर वील जो कि ऑफिक टेल तकि अग एंप मिलते है इंडवuss वेरिएं और सिंठ इंस इस एंग्रेटा है घक है साइस का बूट दिया गया है यहां पर आपको लोडिंग लिप जो है वो थोड़ी सी हाई जिसके वैसे आपको थोड़ा उठाना पड़ेगा सामान and that's about it so guys यह है एक quick video of the mouthy suzuki espresso from my side I hope you guys liked it अगर आपको कुछ doubts है सवाल है तो आप definitely मुझे लिख सकते हो on my instagram handle as well as in the comment section below and I'll be more than happy to answer most of your doubts I'll see you guys in the next one until then drive safe ride safe bye